इंतज़ार, इंतज़ार और इंतज़ार। दोस्तों आखिर बच्चे कब तक इंतज़ार करेंगे यूपी पुलिस में इस कांस्टेबल की भर्ती का? देखिए लंबे समय से जो है वो भर्ती नहीं आई है UP Police Constable में, ये आप सभी लोग को मालूम है। और सवाल आपकी नौकरी और ज़िंदगी का है दोस्तों, तो अब आपको हाथ पे हाथ रख करके नहीं बैठना है। क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि अगर वीडियो पे आप लोग आए हो ना तो वीडियो को आप लोग बिल्कुल धैर्यपूर्वक और गंभीरता से देखिएगा, क्योंकि सवाल आपकी ज़िंदगी का और नौकरी से जुड़ी हुई है। तो वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी हल्के में मत लीजिएगा। क्या करना है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। कल की मैं बात बता रहा हूं दोस्तों कि मैं कुछ विद्यार्थियों से मिलने गया था और उनके मन में किस तरह की भावनाएं चल रही हैं, किस तरह की बातें उन्होंने मुझसे बताया ना कि मुझे रहा नहीं गया दोस्तों, और आज इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तीन ऐसी बातें हैं ना जिसको लेकर के बच्चे बहुत ही ज़्यादा चिंतित हैं। सबसे पहली बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बच्चे चिंतित इसलिए हैं कि सबसे बड़ी समस्या यह है कि भर्ती अभी तक नहीं आई है। और उनका कहना है कि सर ये बताइए कि अखबार में इश्तेहार तो छप जाता है लेकिन ज़मीनी स्तर पे कोई काम नहीं होता है, भर्ती नहीं आती है लंबे समय से। यानी पिछली बार जो वैकेंसी आई थी ना, आप सभी लोग को मालूम है कि 2018 में वैकेंसी आई थी और पाँच साल हो गए दोस्तों, 2023 चल रहा है और अभी तक जो है वो वैकेंसी नहीं आई है। केवल न्यूज़पेपर में इश्तेहार छप जाता है, कभी पैंतीस हज़ार वैकेंसी आएगी, कभी बावन हज़ार वैकेंसी आएगी, लेकिन वैकेंसी का कुछ पता नहीं है दोस्तों। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, बच्चे क्या कर रहे थे। सबसे बड़ी समस्या जानते हैं क्या है बच्चों को? सबसे बड़ी समस्या है एज को लेकर के, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं दोस्तों जिनका कि एज जो है वो ऊपर हो गया है, यानी कि जिनका एज ओवर हो गया है दोस्तों वो फॉर्म को नहीं फिल कर सकते हैं। क्योंकि आपको मालूम है यूपी पुलिस में जो एज है वो दिया जाता है 18 से लेकर के 22 साल you are candidate, ठीक है ना। और इसमें अगर एज नहीं मिलेगा दोस्तों तो काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जो ओवर एज की वजह से फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। समाज के युवा का एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है दोस्तों जो कि यूपी पुलिस में कांस्टेबल में जाना तो चाहता है लेकिन ओवर एज की वजह से वो फॉर्म को फिल नहीं कर सकता है। तो कहीं ना कहीं सरकार जो है उन युवाओं का हक मार रही है दोस्तों, और इसके लिए आपको जो है ट्विटर कैंपेन चलाना पड़ेगा दोस्तों। देखिए अगर हाथ पे हाथ रख करके बैठेंगे ना तो उस पर कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो प्रयास आपको करना पड़ेगा, नहीं तो, तो आपका जो फ्यूचर है वो गर्त में चला जाएगा, ये मान करके चलिए। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि सरकार से ये डिमांड करना है, भर्ती बोर्ड से ये डिमांड करना है इस ट्विटर कैंपेन में कि एज में कम से कम छूट दिया जाए, कम से कम तीन साल का, यानी कि अट्ठारह से पच्चीस साल का एज जो है वो रखा जाए, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट जो ओवर एज की वजह से फॉर्म को नहीं फिल कर, कर पा रहे हैं वे फॉर्म को फिल कर सकें। काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं दोस्तों जिनकी शादी हो गई, बच्चे हो गए, लेकिन अभी तक UP Police Constable में ये भर्ती नहीं आई है। ये स्थिति है, लंबे समय से भर्ती नहीं आई है दोस्तों। और तीसरा सबसे बड़ा समस्या जानते हैं बच्चों का क्या है कि अब की जो इश्तेहार छपा था न्यूज़पेपर में, उसमें यह बताया जा रहा था कि इस बार का जो एग्जाम होगा, अगर भर्ती आ भी गई तो जो एग्जाम होगा वो हाइब्रिड मोड पे होगा। अब बहुत सारे बच्चे यही नहीं जानते हैं कि हाइब्रिड मोड आखिर होता क्या है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि हाइब्रिड मोड एग्जाम क्या होता है। इसमें होता यह है कि जो क्वेश्चन आपका रहेगा ना वो कंप्यूटर स्क्रीन पर रहेगा और जो आपको आंसर देना पड़ेगा वो देना पड़ेगा ओएमआर सीट पर। कहने का मतलब यह है कि काफ़ी सारे बच्चे या फिर अधिकतर बच्चे ऐसे होंगे जिनको कि हैबिट नहीं होगा कि हाँ क्वेश्चन जो है वो वो कंप्यूटर पे देखें और आंसर उसका जो है वो ओएमआर शीट पे दे। पहले क्या होता था कि जब ऑनलाइन एग्जाम होता था तो कंप्यूटर पे ही क्वेश्चन और आंसर दोनों होते थे और वहीं पे आंसर दिया जाता था। लेकिन अब जो है चीज़ें बदल गई हैं, उसमें जो है अपडेट कर दिया गया है। तो इसमें भी काफ़ी सारे बच्चों को जो है प्रैक्टिस ना होने की वजह से समस्याएं होंगी। देखिए मैं अभी आपको बता रहा हूं दोस्तों, बिहार पुलिस और एमपी पुलिस में भर्ती आ गई है, लेकिन यूपी पुलिस में भर्ती का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं है। सिर्फ न्यूज़पेपर में इश्तेहार छप जाता है दोस्तों, लेकिन ज़मीनी स्तर पर कोई भी काम नहीं होता है। देखिए वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक देखिएगा दोस्तों, जितना से ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, तभी जाकर के बात आगे तक पहुंचेगी। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मैं आपकी दिल की बात कर रहा हूं, जो एक युवा सोचता रहता है ना अपने फ्यूचर को लेकर के कि मैं लाइफ में आगे क्या करूंगा, भर्ती नहीं आ रहे। काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं ना जो केवल वर्दी का सपना देखे हैं, उनका जुनून केवल यूपी पुलिस में जाने का है दोस्तों, और लंबे समय से वे इंतजार भी कर रहे हैं, तैयारी भी कर रहे हैं, लेकिन जब भर्ती नहीं आएगी तो बच्चे वे क्या करेंगे? तो बताइए वे बच्चे क्या करेंगे दोस्तों, अब आप ही बताइए। तो इस वजह से मैं कहता हूं कि वीडियो को आप लोग बिल्कुल गंभीरता के साथ देखिएगा, क्योंकि सवाल आपके नौकरी और जिंदगी का है। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूं दोस्तों, एमपी पुलिस में अभी जल्द ही जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उसमें अभी आप एज को देखेंगे ना तो 18 साल से लेकर के 30 साल तक का एज दिया जा रहा है। लेकिन यूपी में क्या हो रहा है कि 18 साल से लेकर के मात्र 22 साल तक एज दिया जाता है जनरल कैटेगरी। उसके बाद ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल और एससी एसटी कैंडिडेट को पाँच साल का छूट मिलता है। लेकिन ये यूआर कैंडिडेट का मैं बता रहा हूं कि 18 साल से लेकर के 25 साल इनको एज रिलैक्सेशन देना चाहिए दोस्तों। और ये तब पॉसिबल होगा जब आप ट्विटर कैंपेन चलाएंगे। कहाँ ट्विटर कैंपेन चलाना है दोस्तों, किसे रिट्वीट करना है, हैशटैग क्या लगाना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं दोस्तों कि बिहार पुलिस में भी भर्ती जो है वो आ गई है, आप सभी लोग को मालूम भी होगा। काफ़ी सारे ऐसे भी बच्चे होंगे जो कि आप में से ही काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे ना जो कि बिहार पुलिस के लिए अप्लाई भी किए होंगे, लेकिन यूपी पुलिस में जो है वो भर्ती नहीं आई है। अब करीब करीब मैं बता रहा हूं दोस्तों एक आंकड़े के मुताबिक कि कभी करीब 25 लाख बच्चे ऐसे हैं दोस्तों जो अगर यूपी पुलिस में कांस्टेबल की भर्ती आती है ना तो 25 लाख बच्चे फॉर्म को फिल करेंगे। ये बेरोजगारी का स्तर है। अब सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों कि बच्चे जो है वो ट्विटर कैंपेन तो चलाएंगे, अब बढ़ चढ़ करके देखिए आप लोग हिस्सा लीजिएगा, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा रिट्वीट कीजिएगा दोस्तों, तब जा करके आपका जो सवाल है वो पहुंचेगा भर्ती बोर्ड तक और वो पहुंचेगा सरकार तक, तभी कुछ हो पाएगा। इसमें किस पे ट्वीट करना है ये मैं आपको बता देना चाहता हूं। हैशटैग लगाना है UP police constable age relaxation और सभी के सभी कैपिटल लेटर में रहेंगे दोस्तों, इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। और दूसरा अगर आप लोग को चलाना है ट्विटर कैंपेन तो ये चला सकते हैं UP police constable vacancy, सारे के सारे लेटर्स जो है वो कैपिटल में रहेंगे और बीच में आप लोग बिल्कुल स्पेस मत दीजिएगा, ठीक है ना। और ये जो लाइनिंग है ना, ये ये चीज़ आप लोग दे दीजिएगा, ठीक है ना। तो इस पर आप लोग को ट्विटर बिल्कुल कैंपेन चलाना है दोस्तों, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके बिल्कुल रिट्वीट कीजिएगा। मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि वो माँ जो आपके कामयाबी का इंतज़ार कर रही है ना, उसके लिए आपको ये कदम उठाना पड़ेगा दोस्तों, ट्विटर कैंपेन चलाना पड़ेगा, क्योंकि वो माँ जो है आपके कामयाबी का इंतज़ार कर रही है दोस्तों कि कब मेरा लड़का जो है वो कामयाब होकर के आएगा, कब ये पुलिस की वर्दी जो है वो पहन करके आएगा। तो दोस्तों अब आपकी वो जिम्मेदारी बनती है कि किस प्रकार से आप अपने माँ का सपना जो है वो पूरा कर पाएंगे। आइए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए सबसे बड़ी बात यह है ना कि आखिर बच्चे इंतज़ार तो लंबे समय से कर ही रहे हैं, पाँच वर्ष बीत गए हैं, लेकिन अभी तक जो है भर्ती नहीं आई है। केवल क्या हो रहा है कि भर्ती बोर्ड और अखबार वालों का गठजोड़ है आपस में दोस्तों, और इश्तेहार पे इश्तेहार निकलता है लेकिन भर्ती नहीं आती है। और जो अखबार में न्यूज़पेपर में जो छपा है ना दोस्तों, वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि क्या बताया गया है। बताया गया है कि टोटल बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे सीट पे वैकेंसी आने वाली है, जिसमें कि सिविल कोर्ट की बात करेंगे तो इकतालीस हज़ार आठ सौ ग्यारह नंबर ऑफ टोटल पोस्ट होंगे और पीएससी की बात करेंगे तो आठ हज़ार पाँच सौ चालीस पोस्ट। वहीं पे फायरमैन की बात करेंगे तो एक हज़ार सात सीट पे जो है वैकेंसी निकलेगी। लेकिन ये वैकेंसी कब तक आएगी ये अभी नहीं बताया गया है। जिस प्रकार सूरज के उदय होने से अंधेरा दूर हो जाता है और चारों तरफ रोशनी ही रोशनी फैल जाती है, उसी प्रकार से दोस्तों आपके जीवन में भी एक दिन अंधेरा दूर होगा और रोशनी फैलेगी, और वो रोशनी फैलेगी इस वर्दी के रूप में दोस्तों। जब आप वर्दी पहन करके आप अपने माँ के सामने आओगे ना और अपने माँ का सपना जो है वो पूरा करोगे। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। उम्मीद है कि अब भर्ती बोर्ड और जो सरकार है इस पर कुछ ना कुछ एक्शन जरूर लेगी और आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके रिट्वीट कीजिएगा, ट्विटर कैंपेन चलाइएगा दोस्तों। और ऐसा सुनने में आ रहा है, सूत्रों के मुताबिक ऐसा पता चल रहा है दोस्तों कि जुलाई के मंथ में, लेकिन यह भी क्लियर नहीं है दोस्तों, ये मैं एक एक्सपेक्टेड बता रहा हूं कि जुलाई के मिड में यानी कि 15 जुलाई तक भर्ती आने की संभावना है, ठीक है ना। लेकिन ये तब तक पूरा कंफर्म नहीं बता सकता हूं जब तक भर्ती आ नहीं जाती है, क्योंकि सुन तो मैं दो साल से रहा हूं, पिछले दो साल से सुन रहा हूं कि भर्ती अब आने वाली है। पहले पैंतीस हज़ार भर्ती, अब तिरपन हज़ार, लेकिन अभी तक नहीं आई ना। तो जब तक भर्ती नहीं आ जाती है तब तक आपको प्रयास करते रहना है दोस्तों। और देखिए ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये मैं थोड़े से गुस्से में इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये मेरे शब्द आक्रामक नहीं है। कल जब मैं बच्चों से मिला ना तो मुझे लगा कि आखिर बच्चों के मन में क्या चल रहा है। मेरे सामने दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि बच्चे रोने लगे बताते बताते, उनके दिल में क्या बीत रही है ना वो मैं जानता हूँ दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हैं और कहीं ना कहीं आपके मन में भी ये सारी चीज़ें चल रही हैं, मुझे मालूम है दोस्तों। तो इस वजह से अपने हिसाब से जितना भी हो सकता है अपने स्तर से आप लोग बिल्कुल पूरी कोशिश कीजिएगा। उम्मीद है कि भर्ती जो है वो जल्द से जल्द आएगी। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी था बताने के लिए। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हो ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब को अपडेट के, क्योंकि यहाँ पे मैं अपना मुद्दा नहीं रखता हूँ, यहाँ पे मैं मुद्दा रखता हूँ आपका, छात्रों के हित में बात करता हूँ दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूँ कि छात्र हित अंतिम सर्वोपरि। इसी के साथ वीडियो को मैं एंड करता हूं दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।